अभी नमस्कार सभी सातियों को तो आज हम बात करेंगे देखिएगा अर्याना फायर सिर्विस की जो बरती है उसमें एक टोपिक लगता है उसमें एक फायर टेंडर का कम्पलीट चेप्टर दिये वाटर फायर टेंडर का सातियों उस चेप्टर के बारे में कम्पलीट अधियन करेंगे पहले ये समझेंगे कि अपना जो सलेवस है उस सलेवस में उस चेप्टर के कौन-कौन से टोपिक आने वाले हैं क्या-क्या उसमें पूछा जाएगा उसके बाद में आपको मैं पूरी डेटेल्स इसके बारे मे कोशिस करूँगा कुछ एक पॉइंट ऐसे चुटेंगे भी उसको बाद में अपन क्या करेंगे कवर करेंगे और ये भी मेसेज आपके लगोतार यूटूब पे भी कमेंट्स कर रहे हैं कि सर आप पहले वीडियो डालते थे अब काफी तिन होगे पिछले दो सब्ताय से आ कर रहे हैं और अब ही इसके लिए तत पर त्यारी करेंगे तो आप अपने चैनल के मात्यम से जैसे पहले प्रवाइड करवाते थे वेशी कोई न कोई मेटर अपने फायर शेप्टी से समदीद कोई न कोई टोपी को उपलब्त करवाया करो ताकि आप जो बताते हो वो बिल करें इंट्रोडेक्शन लेकर के यूज क्लासिविकेशन कंप्लीट इसका अध्यान करेंगे कहा का इसका यूज किया जाता है और मैं इसका आईस कोड क्या क्या होते हैं कौन-कौन से टाइप के कौन-कौन से कोड होते हैं बेसिक जानकारी में आपको प्लूब्त भूडए रहिएगा तो सबसे पहले अपना अतियन करेंगे वाटर टेंटर के बारे में आपको यह गाड़ी दिखाई दे रही होगी इसी गाड़ी का मैन प्रपफच यह क्या प्रपच हो जा इसका मैन प्रपच यह होता है कि जो आग लगती है ना उसको किसी ने किसी मात् यह प्रकार का क्या है तैंडर है कौन सा हो यह तूझत है ना वाका कि कितने प्रकार के जो वाटर टेंडर होते हैं इनके अलग लग टाइप होते हैं के पीशिटी के अधार पे कितने प्रकार के होते हैं क्या क्या इनका कारिया होता है यूज ओपर वाटर टेंडर जो कारिये के बाद में बात आती है कि इनका अपना यूज के सुरी प्रकार के ब सात्यों ये भी एक गजब का टोपिक है फायर पंप के बारे में complete अध्यन करेंगे कि जो ये water tender होते हैं जितने भी tender होते हैं उनमें pump का क्या कारिया होता है मैं इसमें किस प्रकार से world किया जाता है क्या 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 होता है पोर्टेबल होता है ट्रोली मांटेड होता है जो भी ये pump होते हैं उनका इन फायर टेंडरों में क्या कारिया होता है होज रील एंड होज एड्स फंक्षन होज जो होती है देख्यों जो होज होती है वो भी एक परकार का इसी fire fighting का ही बाग है इसी की accessory है अपना जो fire tender होता है water tender होता है उनमों जो पानी होता है उसको प्रेसर से आगे बेजने के लिए एक मात्यम की जूरत पड़ती है वो होती है होज और होज के टाइप्स पड़ेंगे होज रील क्या होती है उसके बारे में जानेंगे उसका कारिया जानेंगे पूरा डेटेल से अपने इस टोपिक में पड़ेंगे चेप्टर में पड़ेंगे ठीक ह ठीक है टेंडर एज पर आईएसस 950 एंड इट्स इंपोर्टेंट फ्यूचर तो सातियों कम्प्लीट फायर के टेंडर के जो चेप्टर है उसमें कम्प्लीट चीजे पुछी जे गई है और वो ही अपने को पड़नी है कोशिश करूँगा पूरा ध्यान से सुनियेगा इस व कि आपके लिए बहुतिं फिर यह क्यों फोटेंट एगे advoced तो यह यह टीए गई है वहर एक फायर में अगर कोर्श करने के बाद में हर एक जोब के लिए मत पोर्टेंट तो सब्से पहलें मैं करता हूं कि यह फाइर ट्र अबट ऊंडर होता है वह होता क्या है उसमें पंप लगावा हूँ और पंप के द्वारा उस पानी को प्रेसर से आग तक बेजा जाया जा सके उसी को क्या बोलते हैं फायर टेंडर बोलते हैं ज्विवाइड किया अपने चेप्टर में के वाड़ेंगे picture तेक प्रत्र इसफलिए गसे कि यानि एक विश्य प्रकार की गाड़ी जसमें टेंक को उस टेंक में पानी बधाई हो उस पानी का कारिया क्या हो जब फायर फाइटिंग करनी ओड़ तुपानी आसानि से परियोग में ले सके अनेक एसे रिजित उड़ी होती है तो इसी को क्या बोलते हैं water tender क्या बोलते है water tender tender एक प्रकार का ग्रूप का नाम है tender को अगर दूसरी भासना बोल धमकल की जो गाड़ी होती है न वही tender होता है fire यानि अगनी समनकारिय के लिए fire fightingen के लिए आग को बुजाने के लिए जस गाड़ी यानि जिस addresses पर टेंकर का होता है उस tank के साथ में कोई न कोई pump जोड़ा हुआ होता है या उस tank से पानी आगे बेजने के लिए कोई portable या trolley mounted pump का प्रयोग किया जाता है तो वो ही एक जो वेवस्ता बनी हुई है उसको क्या बोलते है fire tender, water tender हो गया अभी इस water tender में पानी बरावा होता है और ये water tender कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में सातियों पड़ेंगे types के आदार पे बांटा गया है work के आदार पे इसको divide किया गया है अच्छा topic का द्यान से देखिएगा, समझिएगा सबसे पहले बात करते है water tender में ने बताई दिया water tender ये मैं आज पहली बार ये लिक लिक के इसलिए बता रहा हूँ हम नोट्स भी बनाते हैं तो अगर आप पे पढ़ाई रहे हो तो आप साथ साथ में कुछ लिक दिया करो तो उसका जवाब एक मेरा ये भी है कि साथियों अगर मैं आपको किसी भी यूटूब का वीडियो डाल रहा हूं इस प्रकार से अगर पढ़ा पढ़ा करके इस प्र द्रेटरी च необходимо करता हूं हर चीन समझाने की वाटरर रहता है अब यक वीचेश्ज प्रकार की गाड़ी होती है विशेज प्रकार की गाड़ी होती है, जिसमें एक टेंक लगा होता है, यानि जो मेन पार्ड होता है, जो फायर टेंडर होता है, मेन डिपेंड करता है इसकी चेचिस भी, जो अपनी चमता होती है पानी की, और जो आपका पंप लगा होता है, पंप की जो इसकी पावर होती ह वो depend करती है इसकी chasis पे यानी प्रकार में पहला होता है ध्यान दीजियेगा अच्छा टोपिक है समझ में आएगा बिल्कुल आपको ताइप A तो इसलिए टाइप A है इसमें क्या होता है यह भी A के गाड़ी ही है देखी इस प्रकार से सारी वेविस्ता होती है यह भी A के गाड़ी ही है यह पानिका टेंक हो गया यह आपके केविन हो गया जिसमें क्या क्रू बेठेंगे जो क्या करते हैं या तो पोर्टेबल पंप होगा यापन क्या गरते हैं इसमें केबिन में में परोटेबल लखा होगा इसको असानी से कुनार दूसरी दान तक ले जाये से कथा होगा दूसरा इसमें च्रबिन रखा जाता है मुख्य तैश्का प्रोग करते ना ग्रामीर होती है उनको जंगल की जो फायर उती है उनके लिए प्रयोग लेते हैं यह टाइप का है पर इसमें जो pump होता है वो लगा हुआ नहीं है, pump portable होता है, इसलिए इसको बोलते है, type A, type water tender, इस water tender का जो आपका IS code होता है, वो होता है 948, IS जो code होता है 948, ये चीज़ें आपको साथ साथ में ध्यान रखने हैं साथियों, 948 आपका इस tender का क्या होता है, IS code, Indian standard का जो code होता है वो कितना होता है 948, आगे बात करते है class B की, आगे बात करते है type B, अब type B में क्या होता है, ये भी एक प्रकार का tender ही है, पानी इसे आग बुजाने का गाड़ी ही है, माद्यम ही है, पर इसमें क्या होता है, इसमें जो अपनी गाड़ी होती है, इसमें जो गाड़ी होती है जो pump होता है यह जो अपना पानी का टेंक हो गया यह आपका केबिन हो गया pump होता है यहां इसके साथ क्या होता है बॉयल्ट होता है यानि pump इसके साथ लगा हुआ होता है और यह fire fighting करने के लिए मुख्यत है दोनों आग को भुजाने में काम होता है rural fire और urban fire यानि ग्रामिन को जो सहर की जो ग्रामिंड और कस्विक जो फायर होती है उसको भुजाने के लिए इसका प्रयोग करते हैं और आपकी क्या करते हैं सहरों की आग को भी भुजाने के लिए B type के जो fire tender होते हैं उसका प्रयोगे किया जाता है बाकि अन्य एसे स्री भी इसके साथ में होती है वो सात्यों लास्ट में मैं बिल्कुल इसके बारे में बताऊंगा अन्य एसे स्री भी इसके साथ में होती है एक चीज और द्यान देनी है मैं बात करता हूँ water tender की तो water tender में एक सबसे important दोर होता है foam compound अगर आप इसी water के साथ में foam बनाने वाला compound भी रख लेते हो तो इस tender को नाम दे दिया जाता है foam type fire tender समझे हो ना यानि अगर इसमें देखो pump लगा हुआ यह है पाने के लिए tank इसमें लगा हुआ है एक tank और एड कर दिया जाए जिसमें foam compound बरा जाता हूँ यानि जाग बनाने वाला chemical तो इस tender को नाम दे देते है foam tender समझे है ना यह cabin हो गया जिसमें crew बेटते हैं fire fighting करने के लिए जो सदस्यों की संक्या होती है वो इसमें होते है जो आसाने से वहाँ पर जाकर के क्या कर सकते है fire fighting कर सकते है तो type B आपका क्या हो गया type B water tender ठीक है इसका प्रयोग मैंने बताई दिया rural और आपके urban fire होती है दोनों पे प्रयोग करते हैं जो pump होता है वाइल्ट होता है pump लगा होता है उसमें portable pump नहीं होता ए टाइप में portable pump होता है आपका type B टाइप B जो water tender होता है उसका IS code की बात करें तो सात्यों होता है 950 इसकी IS code की बात करें तो वो क्यों होता 950 अगर इसमें form compound एड करती है जाए इसी tender में तो वो होता है form type वाटर tender उसकी मैं अगर IS code की बात करूँ तो वो सात्यों होता है 10460 यह आपका किसका होता है form type जो आपका tender होता है उसका IS code होता है अभी मैं बात करता हूँ type X की पहला होता है type A दूसरा होता है type B तो type X type का जो water tender होता है इसकी जो capacity होती है यह पानी की जो चमता होती है पानी का जो tank होता है वो A type और B type के tank के मुताबित इसकी क्या होती है ज्यादा होती है यह इस type X type का जो fire tender होता है उसकी चमता क्या होती है उन दोनों tender हों से है ज्यादा होती है रूरल पायर ग्रामिन हो कोई भी आग हो कोई भी फायर हो किसी भी छेतर की तो उसके लिए इस टेंग का प्रयोग किया जाता है और मुख्यत है बात करें जाती हो इस टेंग का प्रयोग कहां किया जाता है के ज़्यादा तर वहां किया जाता है जहां पानी की क्या हो कमी यानि जहां पर पानी प्रेप्त मात्रा में नहीं उपलब्द हो वहां पर ये बड़े टेंक के वहां पर फायर फैटिंग के लिए ले जाये जाते है ताकि रेगुलर वहां पर फायर फैटिंग की जा सके और आ प्रसारे मेले चंजर यांति कि युद्ग शाथाे हैं जो आपको बताए आपत्रेंगे बता दिया कि ארहीं के वहांने départ वारती इसे ूंद्र करने दिया ब्लूर यह बिल्कुल उससे आपकों मिलेगा आपडे लोगा को डबिदियो प्रिक्स नो डेमो की तोर पर आपके सामने ये वीडियो लेकर के आया हूं ठीक है ना तो यह था आपका वाटर टेंडर एक चीज और बता देता हूं जो टाइप एक्स वाटर टेंडर है ना आपने सुना होगा एर क्राप्ट की जो फायर होती है उसको क्रेश टेंडर की जाता है और वहां पर अगर पानी की बात करें अगर उस क्रेश टेंडर को लगोतार पानी देना है तो इसी टाइप एक्स टाइप के वाटर टेंडर होता है इसके द्वारा उसको क्रेश टेंडर को लगोतार पानी प्लूबद कर वह जयाता है ताकि उसको क्या कर सके लगो बताना साती हो ठीक है ना तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं सबसे पहले पहला काम है अगर आपने वीडियो कमप्लीट देख लिया तो सब्सक्राइब जुरूर कर लेना और हर्याना फार सेर्विस के लिए आपके हर्याना इंसार में completely online और offline bench प्रारम की हुए हैं कभी भी आप मेरे से संपर्ख कर सकते हो बिलकुल आपको मेरे सानेतिया में मेरे मार्ग दर्षन में complete त्यारी करवाई जाएगी सातियों ए बन प्रफेक्ट ठीक है धन्यवाद मिलते हैं एक स्टूडियों और भी सांधार कंटेंट के साथ